हेलो एब्रिवान माइनम इस पिनक दस एंड यो वाचिंग डिजिटल पिनक यूटूब चनल गाइस इन इस वीडियो आंग तो शेयर विट यू आल देट हाव यू कन सैट गोल फॉर यू लाइफ सो दोस्तों बहुत लोगों यह पढ़ेशानी होता है कि अपने लाइफ में गोल कैसे सेट करें उनको पता नहीं होता है लेकिन यह जरूर पता होता है कि सब के लाइफ में अगर एक गोल होता है तो वह बहुत कुछ कर सकते हैं अपने लाइफ में जिनके लाइफ में गोल नहीं है वह एक जगा पर जाके रुख जाते हैं बहुत साल पहले एक रिसार कि जिन 90% लोग के पास कोई गोल नहीं था वो लाइफ में आगे बढ़ने के बाद एक जगा पर जाके रुख गए और अपने लाइफ के साथ कम्प्रोमाइस कर गए और बागे 10% लोग के पास गोल थे तो वो लोग लाइफ में कुछ एचिव कर गए कुछ लोग एंटरप्र प्लीज सो इंपोर्टन फॉर एब्रीवन्स लाइफ बाट मैक्सिमम पीपल डॉंट नो हाव तो सैट ए गोल फॉर दिया लाइफ तोड़े इन दिस वीडियो आइं गोइं तो वीडियो आपने लाइफ में लाइफ में गोल सेट करना है चलते मेरे डेक्स्टो पे और स्काइब कर देना अगर यह वीडियो लाश्ट तक दिखने के बाद आपको अच्छा लगे तो एक लाइक बड़न को प्रेश जरूर कर देना सो दोस्तों मैं आ गया मेरे डेक्स्टो पर आप यहाप देख सेकते हैं गोल सेटिंग फॉर्मूला मैंने मैं मैं बपलो के बना आ आर टी यह हो गया समक्र की क्या मतलब दोस्तों यह है ऐस मतलब स्पेसिविक आपका जो ग। तो वह स्पेसिविक होना है specific मतलब आपके mind पर clarity होना चाहे your goal has to be very clear and specific for yourself दोस्तो what exactly it is that you want to achieve and how will you do it and go into as much details as possible that means when you have all the clarity on your mind and then only you can achieve that goal so इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसके लिए आपको मैं आपको सवाल करना पर लगा अपने आपसे आप क्या चाहते हो कितना पैसे आप कमाना चाहते हो like that हर किसी का goal अलग अलग होता है तो इसलिए मैं बता रहा हूं गब तक आप चाहते हो कैसे चाहते हो all must be clear आपका माइंड एकदम पूरी तरह से clear होना चाहिए आपको goal को लेके तो आपको एक clarity मिल जाएगा तो मैंने यहां पर बता है your goal should be very clear and specific to yourself मतलब आपको अपनी goal को लेके बहुत ही clear होना चाहिए और specific होना चाहिए आपको अपनी माइंड पर clarity होना चाहिए कि आप क्या चाहते हो आपके goal क्या होना है ओके उसके बाद दोस्तों जैसे कि मैंने यहां पर एक example दिया है कि I went to lose my 5 kgs within 3 months यह एक specific हो गया कि मैं अपने weight loss करना चाहता हूं 5 kgs within 3 months तो मेरे माइंड भी clarity हो गया यह okay let's see next next is M M for measurable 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 मतलब दोस्तों आपकी माइंड में जो goal है आपका जो goal है वो should be measurable always know how you can measure your goal be it directly or indirectly अगर आपका goal जैसे कि अगर मेरा मैंने यहां पर बता है कि I went to lose my 5 kgs within 3 months मतलब 5 kgs measurable है मेरे पास clarity है अपने माइंड पर कि कितना loss weight loss करना 5 kgs मतलब अगर मैंने 4.9 weight loss कर दिया 5 kgs weight loss करनी पाया that means मैंने जो goal set किया ता वो success मुझे नहीं मिला है मुझे 5 kg ही weight loss करना है इतना clarity है मेरे माइंड पर आभी so if you cannot measure it you will never know how the impact it had okay let's example मैंने यहां पर example दिया है जैसे कि 5 kgs I went to lose 5 kgs within 3 months so 5 kgs is measurable like your goal should be measurable and मैंने से यहां पर एक example दिया है आप कोई भी एक example ले सकते हो अपनी गोल के ऊपर depend होके थर्ड नमबर इस ए एफ और दोस्तों achievable achievable in the sense के आपका गोल ऐसा होना है कि वह reality मिसे मिलता हो also actionable आप जो goal set कर रहे हैं उसके लिए आप एक अच्छी तरह से action plan भी design कर पाए ऐसा goal आपको design करना है तो याद रखना हमेशा के आपका goal specific होना है measurable होना है और achievable होना है जो actionable भी हो so don't set impossible goal for yourself आपको वैसा goal set नहीं करना है जो impossible हो I want to lose 20 kilos weight within seven days this is also not possible for your kind information दोस्तों अगर आप ऐसा कर भी लेते हैं तो आप बहुत ही जल्दी बिमार हो जाएंगे okay example I can lose weight only by going gym मतलब actionable है मैंने अपने actionable goal यहापर set कर लिया है actionable plan बना लिया है तो I want to lose five kgs within three months मैंने जब अपने आप से सवाल किया how can I lose five kgs within three months then my mind give me the answer is I can lose weight only by going gym और do exercise so अपने goal को set कनते वक यह भी देखूंगा के actionable plan set up कर पर रहा हूं के इसके लिए so always you should know what you really want to do and to achieve your goal अगर आपका कोई long term goal है और आप उस goal को achieve करना चाहते हैं इसके लिए आपको small small short time goal भी बनाने होंगे उस short time goal को आपको achieve करना है जब आप short time goal को achieve कर पाएंगे तब ही आप long time goal को achieve कर पाएंगे जैसे कि ऐसा goal हो सकता है आपका के आज से 5 साल बाद 2025 में I want to earn 1 crore rupees and this is not impossible this is possible you can earn 1 crore rupees by 2025 but what really you need to know that how to earn 1 crore within 2025 वह आपके माइन पे specific होना है उसके आपके माइन में clarity होना है और आपको एक clarity माइन में लाना है कि one card or earn करना है और इतने टाइम पर earn करना है इसके लिए मुझे कितना कितना short time goal बनाना है वह भी आपके माइन में clarity होना है ओके ओके लेट्स सी नेक्स्ट नेक्स्ट इस आर आर स्टैंड फॉर रिलेवेंट दोस्तो यूर गोल शुड़ बी इंपोर्टांट एंड रिलेवेंट तो यू आर से और एक भी होता है आर और और सो realistic मतलब ऐसा गोल मत सेट किजिए जो impossible मैंने आपको पहले भी बताया है ऐसा गोल मत सेट किजिए जैसे कि 20 केजीज वेट में लॉस करना चाहता हूं विदिन 7 डेज वो impossible है वो realistic नहीं है वो real में impossible है आपका गोल्ड रिलेवेंट होना है आपके small गोल के साथ जितना small गोल आप बनाएंगे वो रिलेवेंट होना है अपने long term goal के साथ they should be help you to achieve your purpose in your life और your greater goal अगर आपका already weight कम है और आप 5 kg और कम करना चाहते है वो भी relevant नहीं है दुस्तों तो आपको अपने goal relevant करना है जैसे कि मैंने आपके weight loss बता रहा हूं 5 kg weight loss करना है अगर हो सकता है कि आपके already weight loss में चल रहा है आपको weight gain करना है तो वो होगर relevant आपके लिए तो याद रखना specific होना है your goal should be very clear and specific to yourself measurable होना है always know how you can measure your goal be it and directly or indirectly उसके बाद दूस्तों achievable also actionable मैंने बताया अभी कि आपका goal achievable होना है लेकिन actionable भी होना है actionable in the sense कि आप उसके लिए action plan बना पाएं आपके goal कैसे आप वो कर पाएंगे don't set impossible goal for yourself आपके goal एक ऐसा goal नहीं होना है जो impossible हो आपके लिए उसके बाद दूस्तों है जो मैंने याप एक्जेंपल दिया है actionable के मैंने एक actionable plan बनाया है कि मैं पता है कि मुझे I want to lose 5 kg within 3 months और मैंने सवाल किया है कि वह action plan कैसे होना है कि कर पाऊंगा मैं अपने 5 kg weight loss तो मैंने अपने आपको सवाल किया तो मुझे पता चला कि I can lose weight only by going gym तो मतलब वह actionable है मैं अपने जीम में जाकर 5 kg weight loss कर सकता हूं within 3 months this is possible मैं सिर्फ यह आप एक example दे रहा हूं आपको समझाने के लिए आप कोई भी goal यहापर set कर सकते हैं अपने life को define कीजिए और आपने life के उपर एक goal set कीजिए जो आप बनना चाहते हैं जो आप करना चाहते हैं हो सकता है आप बहुत बरी specialist doctor बनना चाहते हैं वो depend करता है आपकी passion के उपर, वो depend करता है आपकी choice के उपर, ओके, ओके, तो मैंने यहाँ पर smart goal बताए, S भी हो गया, M भी हो गया, A भी हो गया, R भी हो गया, last में क्या आता है, last में आता है दोस्तो, time bound, यह बहुत ही, बहुत ही important है, time bound, time bound बहुत ही important है, Your goal should have a fixed timeline that you give to it, मतलब आपकी goal जो है, उसको एक deadline मिलना चाहिए, के मुझे कब तक चाहिए, See, I went to lose 5 kgs within 3 months, यहाँ पर मैंने 3 months बताया है, लेकिन यहाँ पर मैंने deadline नहीं दिया है, So, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि अगर मैं सोचूं कि दिन 3 months करना है, वो 3 months मैं कल भी सोच सकता हूँ कि 3 months के अंदर उसके बाद भी मैं सोचूं कि 3 months कि 3 months कभी भी मेरे लिए खतम नहीं होँगे, तो मैंने एक deadline देना है, उस goal को particular goal को achieve करने के लिए, वो deadline कैसा होना है, वो deadline होने, I went to lose within 3 months, लेकिन उसके लिए एक deadline होना चाहिए, जैसे कि 30 June 2020 मैंने यहाप एक deadline दे दिया है, तो यहसा है आपको एक deadline देना है, जैसे कि 2020 कि 13 June के अंदर मुझे अपने 5 kgs weight loss करना है, always repeat your goals to yourself, the more you repeat them, the more you will be reminded to them, तो हमेशा अपने goal को repeat करते जाए, जैसे कि 5 kgs weight loss करना है within 3 months, तो दोस्तों मैंने जो bonus आप लोग के बताया था, कि मैं आप लोग को bonus से share करूंगा, कि मैं किया करता हूँ, वो मैं यह करता हूँ, visualize your goal everyday at least 3 times and make a vision chart, मैं अपने goal को visualize करता हूँ 3 times, consequence time मैं करता हूँ, यह भी आप लोग के साथ share करता हूँ, मैं करता हूँ, सुबह बिस्तर से उतरने से पहले मैं visualize करता हूँ अपने goal को, इसके बाद दोस्तों मैं सोने जब जाता हूँ रात को उसके पहले मैं विजुलाइस करता हूँ अपने गोल को और दुफेर में मैं एक टाइम करता हूँ एटलिस दो टाइम सुबा जब आप नीन से जाकते हैं उसके बाद और जब आप सोने जाते हैं रात को उसे पहले आप आपको visualize करना बहुत important होता है इससे आपका subconscious mind बहुत active हो जाता है आप देखें कि आप जो चाहते हैं वह आप पा चुके हैं जो गोल आपने set कर लिया वह आप achieve कर चुके हैं सो मैं बोलूंगा कि अगर आप long time goal कुछ set करते हैं उसके लिए short time goal आपको बनाने हैं उसके लिए आपको short time goal को achieve करने के लिए आपको यह smart goal का formula आपको याद रखने हैं और उसको अच्छी तरह से यूज करने हैं और जो मैंने बुना से आपको बताया कि आपको visualize करने है यहां पर अटलिस थी ताइम नहीं होते तो आप two times भी कर सकते हैं जितना टाइम आप चाते हैं इसमें कोई पावंधी नहीं है लेकिन एटलिस थी टाइम करना important होता है इसलिए मैंने यह आप बताया कि अगर थी टाइम भी करने ही पाते हैं तो जरूर जरूर करना यह याद रखना है है आपको सो गाइस आपने देखा कि मैंने बताया कैसे आपको गोल सेट करने अपने लाइफ में सेम वैसे ही आपको करना है और मैंने जो पॉइंट आपको बता है वह आपके दिमाग में रहना है जब आप गोल सेट कर रहे हैं इस वीडियो को यहां तक मैं रखता हूं और मिलते हैं नेक्स वीडियो दोस्तों अगर यह वीडियो को आपको अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और मेरे इस वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको वीडियो अच्छा लगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए इतने दुस्तों जय हिंद जय भारत